Gharelu upay में आप सभी का स्वागत है। आज हम आपको 500 रुपए और 1000 रुपए के नोट के बारे में बताने वाले हैं, जो कि 8 नवंबर सन 2016 से बंद कर दिए गए हैं, उसकी रात्रि से बंद कर दिए गए हैं। इसी के बारे में आज हम आपको बताने वाले हैं। अगर आप जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को अंत तक देखते रहें। प्रधानमंत्री नरेंद्र modi ने भ्रष्टाचार, आतंकवाद, काला धन और जाली नोट के गोरख धंधे के खिलाफ निर्णायक लड़ाई का ऐलान करते हुए मंगलवार मध्यरात्रि से 500 रुपये और 1000 रुपये के नोट के प्रचलन को खत्म करने की बड़ी लड़ाई, बड़ी घोषणा की। प्रधानमंत्री नरेंद्र modi ने कहा कि लोगों को परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। 30 दिसंबर तक 500 और 1000 रुपए के पुराने नोट बैंक और डाकघर में जमा कराए जा सकते हैं। कुछ कारणों से जो लोग 1000 और 500 रुपए के नोट 30 दिसंबर तक जमा नहीं करा सकेंगे, वे लोग पहचान पत्र दिखाकर 31 मार्च 2017 तक नोट बदलवा सकेंगे। 9 नवंबर को बैंक में पब्लिक डीलिंग नहीं होगी। तो दोस्तों, आशा करता हूं आपको ये जानकारी अच्छी लगी होगी। और नरेंद्र modi जी ने जो ये कदम उठाया है भ्रष्टाचार, आतंकवाद और काले धन के खिलाफ और जाली नोट बनाने वालों के खिलाफ, मुझे तो इस कदम पर बहुत प्राउड फील हो रहा है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें ताकि आपके भी घर परिवार और आपके भी फ्रेंड रिश्तेदार ये ज़रूर जान पाएँ। और अगर आपने अभी तक हमारा यूट्यूब चैनल gharelu upay सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब जरूर करें। और अगर आपके मन में कोई भी सवाल या सुझाव चल रहा हो तो कमेंट बॉक्स में लिखकर हमें बताना ना भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। तब तक के लिए नमस्कार दोस्तों।